नितीस बाबू ऐसी सराब बंदी नहीं चाहिए। बुखमंत्री जी ऐसा सुसासन नहीं चाहिए। देख लिए। जब किसी राज में चुनाव होते हैं तो राजनीतिक दल सराब बंदी का वादा करते हैं। करते हैं कि नहीं करते हैं आप ये बताइए। लिखा होता है न ग महिलाओं का अच्छा खासा वोट भी मिलता है। उस पार्टी से लोग उम्मीद कर बढ़ते हैं कि जब सब कुछ अच्छा हो जाएगा, कम से कम सराब बंद हो जाएगी, तो घर में कलेह तो बंद होगी। महिलाओं को लगता है घर में पती शराब पी के ना है तो कम से कम तनाओं जगड़ा जंजट से बचेंगे बच्चों को अच्छा संसकार मिलेगा लेकिन एक ऐसा राज्य है जहां सराब बंदी है उसके बाद भी सराब पीने से लगातार लोगों की मौत हो रही है फिर क्या मत तो आप सुसासन बाबू है लेकिन नसे में आपका सुसासन जूम रहा है और जूमते सुसासन वाले बिहार में सराब से जिंदगियां खत्म हो रही है एक बार फिर सराब बंदी वाले बिहार में जहरीली सराब ने कई जिंदगियां खत्म कर दी हैं सिवान छप्रा और गो जिया उड़ाती ये मौते प्रसासन पर बार बार सवाल उठाती है सुसासन बाबू के बिहार में हर साल कई परवार कई परिवार जहरीली सराब की भीड़ चब जाते हैं जहरीली सराब माफिया सरकारी दावों की पोल खोल देते हैं खबर आई तो राजनीती सुरू हो गई लेकिन उन परिवारों का क्या जिसने अपनों को हो दिया बिहार में जहरीली सराब का दर्द और चालिस मौतों पर हो रही क्रूर सियासत क्रूर सियासत पर ये रिपोर्ट देख लिजे फिर पूरी खबर भी बताऊंगा देखिए हम रजवा के देखावे करें लेगों दुदिन सचक्रियात रहे हमारबंच बेच्चा हारादार उपियार रॉलाए हो वार्ट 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 वार्बस अलिलेग जाप नहीं बड़ता हुआ कि हो श्पिटल में ले गए नाटर बोला कि जारी लिए शराब के चलते आदमी का डेठ हुआ है कि अन्मोसर अलामां तो बता को लोंगे कहां सई दारू आवा तटे काहां भी काता सराब पीनेस के उज़े से मोथ हुए सरकार को और सक्ती से लागू करना चाहिए और नहीं ज़िसी सराब बंदी के मतलब क्या है सरकार अक्छम है कंप्रों गम्राइइज सरस्थी के नाम पर साराब की दुकाने बंद की गई हैं घर-घर सराब बिक रही है इतनी बड़ी घटना होने के बाद भी हमारे बिहार के मुखमंत्री अभी तक एक सोक संबेदना भी व्यक्त करने के काम नहीं कि अब सराब माफिया इसे इसे पड़े हैं कि वो फानी की जहाज बना लिये हैं वहां से पहुंचाते हैं राजनीती करने वाले कब तक राजनीती करें दें कभी नितीस बाबू बिजेपी के साथ रहते हैं कभी आरजेडी लालू परिवार के साथ चले जाते हैं सरकार NDA की हो या वेपक्च की मौते तो होती ही रही हैं जरीली सराब से और मुखमंत्री आप ही रहें गजब का ये भी देखिए क्या नितीस बाबू का कनेक्शन है राजनीती से और किस तरह से रणनीती है कि चाहे लालू परिवार के साथ सरकार बनाएं आरजेडी के साथ बनाएं चाहे बीजेपी मुखमंत्री नहीं बदलता सोची चलिए विस्तार से कुछ आंकडे दिखा देता हूँ आपको जो चिंता पैदा करते हैं बिहार में सराब बन्दी लागू है आठ साल से जादा हो गया एक अपरेल 2016 से बिहार में सराब बन्दी कानून लागू किया गया लेकिन इस कानून की जमकर धजियां उड़ाई इस कानून को तोड़ने के आरोप में साल 2016 से अब तक 8,43,000 से जादा केश दर्ज हुए करीब साड़े तीन करोड लीटर साड़े तीन करोड लीटर से जादा की अवैद सराब जब्त की गई सराब बंदी वाला राज है यह 12,00,00 से जादा लोग गरफतार हुए क्या मतलब है ऐसी सराब बंदी का क्या मतलब सराब बंदी से 2016 से लेकर अब तक 400 से जादा मौतों का दावा किया जाता है लेकिन सरकारी आकड़े में मौते 200 से भी कम है और तो और नितियस बाबू से सवाल करेंगे इन मौतों पर तो कहते है पीओगे तो मरोगे मतलब मुख मंत्री से कर कोई सवाल करें तो कहते है पीओगे तो मरोगे अरे भाई तो शराब बंदी का क्यो ढोंग करना सुना दीजे जरा नितिश कुमार ने कब कहा था पी ओगे तो मरोगे सुनाइए जहरीवी सराब से तो सुरू से लोग मरते हैं आदेश भर में मरते हैं लेकिन कुछ आदमी को क्या कीजिएगा है उस तो ऐसी गल्पी करता ही है साल 2022 में बिहार में जहरीवी सराब से सौ से ज़्यादा मौते हुई थी पीओगे तो मरोगे अरे भाई जब सराब बंदी है तो क्यों पीओगे तो मरोगे कहां से आ रही है सराब कई परिवार उजड़ गए थे मुखमंत्री जी तब नितीस बाबू से कहा गया कि पीडित परिवारों को मुआपजा दीजिए तो साफ साफ नितीस बाबू ने कहा दिया पीओगे तो मरोगे बात साफ है कोई मुआपजा नहीं देंगे मतलब जो पूछ रहा है वही बुडबक हो गया है मंत्री जी को भी सुन लीजे जरा सुनाइए लगातार इस तरह की घटना हो रही है नहीं लग रहा है सराब बंदी खेलियोर है यह बुडबक वला बात मत करो आथी 302 का मुदाले होता है ने लोग उसमें कानून अथी मौत की सजा होती है ने लेकिन सर छेटपूर घटनाएं सामने आ रही है तो सरकार अब क्या सरकार तो जो करने का था सराब बंदी कानून लागू किया है लेकिन समाज को जागरुख होने की जरुवत है मंतरी जी का मानना है सराब बंदी हो गई अब समाज को जागरुख होने की जरुवत है लेकिन मंतरी जी समाज के साथ साथ पूरी सरकार को भी जागने की जरुवत है आपके पूरे प्रसासन को जागरूख होने की जरूरत है जिसके नाक के नीचे जहरीली सराप का कारोबार चल रहा है उसको रोकने की जरूरत है 40 से जादा मौते हुई है तो विस्तार से ख़बर बताना जरूरी था राज बिहार हो या कोई दूसरा 40-40 मौतों पर आपको सावधान और जागरूख करना जरूरी था जो बिहार के मंतरी जी गहरे दे इसलिए पूरी ख़बर विस्तार से बताई